Terrace छत पे पानी की टंकी से जब हम पानी pipeline के माध्यम से toilet, kitchen, वॉशिंग एरिया, स्नान घर में ले जाएँगे तो हमें pipeline को ले कैसे करना है? क्या उससे संबंधित भी कोई वास्तु नियम है? जी बिल्कुल है, और वो इसलिए वास्तु नियम आपको फॉलो करना है जिससे यहाँ पे तत्वों का संतुलन बना रहे और घर का वास्तु परफेक्ट रहे। पानी की टंकी यहाँ भी हो सकती है और यहाँ भी। पहले हम बात करते हैं कि इस toilet में हमको पानी की टंकी से पानी लेके जाना है तो हमने pipeline को इस तरह से बिछा दिया या pipeline को इस तरह से हम यहाँ ले गए, ठीक है, कोई इशू नहीं है। अब बड़ा स्वाभाविक है, ऐसा लगता है कि यहीं से हम pipeline को ले जाएँ साउथ ईस्ट में kitchen की तरफ। ये बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। अग्नि जोन से आपको pipeline लेके आगे नहीं जाना है। भाई आप यहाँ पहुँचेंगे तो फिर आपको लगेगा यहाँ से pipeline आप यहाँ ले जाइए, बिल्कुल ऐसे आपको इस डायरेक्शन में आपको pipeline नहीं बिछानी है, बिल्कुल भी ये वास्तु अनुकूल नहीं है। अब अगर हमें यहाँ पे pipeline ले जानी है, वॉशिंग एरिया में ले जानी है, तो स्नान घर में ले जानी है, तो हम कैसे pipeline को ले करें? नियम है, pipeline से हम पानी मूव कर रहे हैं, जल तत्व है और जल तत्व की दिशा है नॉर्थ ईस्ट। नॉर्थ भी जल तत्व है और ईस्ट भी जल तत्व है, तो हमें pipeline को इस क्षेत्र से, इस जोन से लेके जाना है। अब देखिए, यहाँ pipeline ले जाने के लिए हम इस वाटर टैंक से pipeline को लेके जाएँगे नॉर्थ वेस्ट में। इसके बाद हम नॉर्थ से लेके जाएँगे इस स्नान घर तक, और यहाँ से फिर हम pipeline को बिछाएँगे नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, और फिर नॉर्थ ईस्ट से मूव करेंगे ईस्ट डायरेक्शन में। ये सब जल तत्व है, बहुत ही वास्तु के लिए यहाँ पे बैलेंस है pipeline को जब हम इस जोन से लेके जाते हैं। और यहाँ से फिर हम लेके गए वॉशिंग एरिया में, और वॉशिंग एरिया से फिर हम लेके गए साउथ ईस्ट यानी kitchen में। तो जो फ्लो है ये इस तरह से हुआ pipeline का, यही वास्तु अनुकूल है। इस तरह से आपको फ्लो या pipeline ले नहीं करनी है, इससे यहाँ पे तत्वों का असंतुलन होगा, क्योंकि अग्नि का क्षेत्र है। अग्नि से हमें पानी का ट्रांसपोर्टेशन या पानी का मूवमेंट आगे की दिशाओं में नहीं करना। हाँ, अगर kitchen यहाँ खत्म हो रहा होता है, इसके बाद pipeline आपको नहीं लेके जानी, तो आप एक बार को सोच सकते थे यहाँ से यहाँ, यहाँ से लेके आप यहाँ तक pipeline डाल सकते हैं। लेकिन चूँकि आगे वॉशिंग एरिया भी है, स्नानघर भी है, तो आप इस डायरेक्शन में, इस वे में pipeline को मूव नहीं कर सकते हैं। तो परफेक्ट वे है, अगर यहाँ से भी आपको लेके जाना है पाइप, तो आप नॉर्थ वेस्ट में गए, नॉर्थ से होते, नॉर्थ ईस्ट से होते हुए, ईस्ट से होते हुए आप kitchen यहाँ पर पहुँचे, तो यहाँ पर आपका स्नान घर भी कवर हो गया, वॉशिंग एरिया भी कवर हो गया, और यहाँ के toilet के लिए आप अलग pipeline डालेंगे ऐसे। तो pipeline के संबंध में आप इन वास्तु नियमों का पालन करें, ये बहुत जरूरी है, अन्यथा आपके घर में तत्वों का असंतुलन हो सकता है, इससे वास्तु भी डिस्टर्ब हो सकता है। तो जब भी आप छत पे ओवरहेड टैंक से पानी की pipeline को डिजाइन करेंगे तो इन बातों का आप ध्यान रखें।